रोना नहीं बेटा, ठीक हो जाएगा। सिर में चोट लगी, ठीक हो जाएगा, रोना नहीं।
ये दिन देखने के लिए मेडल लेके आए थे देश के लिए, यही दिन देखने के लिए लेके आए थे।
रोना नहीं।
मैं पूछ रही हूँ, सबसे पूछ रही हूँ।
दोस्तों, आधी रात को देश की बेटियां सड़क पर रोने को मजबूर हैं। सवाल उठा रही हैं कि क्या इस दिन के लिए देश के लिए मेडल जीते थे? Sakshi Malik, Vinesh Phogat सब रोते दिखाई दिए। हुआ क्या था? सिर्फ इतनी गलती थी खिलाड़ियों की कि बारिश की वजह से उनके गद्दे भीग गए थे, तो सोने के लिए फोल्डिंग मंगाए थे, कोई डबल बेड नहीं मंगाए थे, फोल्डिंग मंगाए थे। और सवाल उठा रही है कि क्या हम jantar mantar पर फोल्डिंग पर भी नहीं सो सकते, जो पुलिस ने रोका। और उसके बाद जब खिलाड़ियों से बहस हुई तो खिलाड़ियों का आरोप है कि शराब के नशे में एक पुलिस वाले ने Vinesh Phogat को बहन की गाली दी।
हर पुरुष को अधिकार है क्या गाली देने का या लड़कियों के साथ बदतमीजी करने का? आप भी बताओ ना, हम क्या करें?
पुलिस ने बल प्रयोग भी किया, कुछ खिलाड़ियों को चोट भी आई। गीता फोगाट ने ट्वीट करते हुए कहा कि मेरे भाई का सर फूट गया है, Delhi Police को शर्म आनी चाहिए। दोस्तों, इसके बाद बहुत सारे नेता भी jantar mantar पर पहुंचे। जब बजरंग पूनिया ने अपील की कि देश की बेटियों का अपमान हो रहा है आधी रात को, तो जल्दी से जल्दी वहां पहुंचे। तो उसके बाद Deepender Hooda पहुंचे, उनको हिरासत में लिए, ले लिया गया। साक्षी जोशी जैसे पत्रकार पहुंची, उसको उनको भी हिरासत में लिया गया। इसके अलावा दिल्ली महिला आयोग की चेयरमैन Swati Maliwal पहुंची और आम आदमी पार्टी के विधायक सौरभ भारद्वाज पहुंचे, उन पर भी बल प्रयोग किया गया है। रिपोर्ट सामने आई कि आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ताओं पर भी बल प्रयोग किया गया है। और ये जो घटना है, आधी रात को Delhi Police ने जिस तरह का व्यवहार किया, वो सवाल उठाता है कि क्या खिलाड़ी फोल्डिंग पर भी नहीं सो सकते? इतना कुछ हो जाता है देश में, कम से कम इस बात का तो लिहाज रखते कि इन खिलाड़ियों ने ओलंपिक में देश का नाम रोशन किया है। अब सरकारी मीडिया और सरकार की जो IT cell है उसके इतिहास में इसे काले अध्याय के तौर पर याद नहीं किया जाएगा। अब इन खिलाड़ियों का चरित्र हनन किया जाएगा। जिन खिलाड़ियों के साथ फोटो खिंचाकर पीएम modi कहते थे कि हमने खेल को बढ़ावा दिया, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देते थे, Vinesh Phogat को अपने परिवार की बेटी बताते थे, उन बेटियों का पिछले कई दिनों से चरित्र हनन किया जा रहा है और अब और ज्यादा किया जाएगा। बजरंग दल को बजरंग बली मानने वाले बीजेपी के नेताओं को शर्म आएगी कि क्या ओलंपिक में मेडल जीतने वाले बजरंग पुनिया को अब कांग्रेस का एजेंट बताया जा रहा है। बजरंग पुनिया जो हनुमान जी के भक्त हैं, सबको राम राम कह के बुलाते, इतने सीधे साधे खिलाड़ी हैं, उनको भी अब बदनाम किया जा रहा है कि यार ये कोई खिलाड़ी नहीं है, ये प्रोपेगेंडा चला रहा है। इस तरह का खेल शुरू हो गया है। तो ये जो रात को देश की बेटियां रोई हैं, सरकारी मीडिया और सरकारी IT cell की नजर में ये काला अध्याय दर्ज नहीं होगा, बल्कि इन खिलाड़ियों को अब किसान आंदोलन की तरह और ज्यादा बदनाम किया जाएगा। देश की बेटियों से प्यार करते तो आपको शर्म आती है कि यह सरकार भी हमारी, हम ही ने वोट देकर चुना है, तो उसमें अगर खिलाड़ियों को ऐसा दिन देखना पड़ता है, ऐसे रोना पड़ता है देश की बेटियों को, तो सबको शर्म आनी चाहिए।